Hello everyone, welcome to MBBSDs.com. So आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं non union of fracture. So ज़्यादा वीडियोस के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल और इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ओके, तो non union हम कब कहेंगे कि ये non union है? जब भी कोई fracture यूनाइट नहीं हो, ठीक है, यूनाइट नौ महीने तक कोई भी यूनाइट नहीं हो, not United, okay. और इसमें भी तीन महीने पिछले जो लगातार तीन महीने होंगे उसमें कोई भी प्रोग्रेस ना हुआ हो, no progress in the last three months, okay. तो ये दो तरीके का होता है non union, आपको पता होगा दो तरीके का होता है। पहला तरीके का होता है, पहला होता है हाइपरट्रॉफिक। हाइपरट्रॉफिक non union का मतलब क्या है कि उसमें बोन जो होगी वो थिक हो जाएगी, ठीक। और जो दूसरे तरीके का होता है एट्रोफिक। एट्रोफिक non union का मतलब क्या होता है कि उसमें बोन जो होगी पतली हो जाएगी। तो इसी बारे में मैं बताऊंगा, ठीक। इसमें क्या होगा कि इसमें एक्सेस कैलस बन जाएगा towards the end of the bone, okay. तो इसमें क्या होगा, जैसे ये बोन है, ठीक, इसमें एंड जो होंगे वो बहुत हाइपरट्रॉफिक होंगे लेकिन आपस में जुड़े हुए नहीं होंगे, हाइपरट्रॉफिक होंगे। ये कोई जॉइंट नहीं है, ये एक ही बोन है जिसमें ये हाइपरट्रॉफी हो गई है यहाँ पे, ठीक। अब इसमें क्या होगा, इसका कॉज क्या होता है? कॉज होता है अगर कोई fracture है, हमने उसे स्टेबल करने की कोशिश करी लेकिन वो स्टेबल नहीं हो पाया, तो instability is the cause of hypertrophic non union, ठीक है। अब इसका ट्रीटमेंट क्या करेंगे, इसे अच्छे से स्टेबलाइज कर दो तो सही हो जाएगा, ठीक है। Stabilization is the treatment. अब आते हैं हम एट्रोफिक non union पे। एट्रोफिक का मतलब क्या है कि उसमें बोनी एंड्स जो हैं वो पतले हो गए हैं या एट्रोफिक हो गए हैं, ठीक। अब इसमें नॉन ब्लीडिंग बोनी एंड्स होते हैं, ठीक है। मतलब क्या है, एंड ऑफ the bone उस पर कोई ब्लड सप्लाई नहीं हो रही होगी, जिसकी वजह से उसमें कोई ब्लीडिंग नहीं होगी, ठीक है। इसके बाद हमें ट्रीटमेंट क्या करना है इसका, क्योंकि यहाँ पर ब्लीडिंग नहीं हो रही, मतलब लाइव बोन नहीं है वो, तो उसे लाइव करने के लिए क्या करना है, उसे फ्रेशन करने होंगे हमें एंड्स। तो हमें एंड्स उसे काटने हैं, तो cut the bony ends till it bleeds, जब तक उसमें ब्लीडिंग शुरू ना हो जाए तब तक काटते रहो, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, हमने फ्रेशन कर लिया और इसमें ब्लीड ब्लड दिखने लगेगा तो उसे बोलते हैं rose petaling, okay, rose petaling. अब इसके बाद हमें क्या करना है, साथ में स्टेबलाइज करना है। फिर उसके बाद स्टेबलाइज कर दिया, और अगर इसमें गैप ज़्यादा होगा तो हमें बोन ग्राफ्ट भी लगाना पड़ेगा, ठीक है।
स्टेबलाइज कर दिया, बोन ग्राफ्ट। ठीक, अब हम आते हैं, ये मैंने कुछ लिखा हुआ है फ्लट्स। फ्लट्स का मतलब क्या है, ये एक निमोनिक है जिससे आप याद कर सकते हैं कि non union फ्रैक्चर्स होंगे इससे। ठीक है, तो पहले एफ से क्या होगा हमारा, femur neck fracture, neck of femur fracture, okay. L से क्या होगा, लेटरल कॉन्डाइल ऑफ ह्यूमरस। क्यों लेटरल कॉन्डाइल ऑफ ह्यूमरस पे क्यों? क्योंकि इस पे एक्सटेंसर्स मसल्स जो होती हैं उसका ग्रुप अटैच होता है, जिसकी वजह से वो बोन को खींच लेता है अपनी तरफ, तो non union हो जाता है। यू से क्या होगा, अल्ना का लोअर वन थर्ड fracture. ठीक है, टी से क्या होगा हमारा, टेलस का बॉडी fracture. ओके, एस से क्या होगा, स्केफॉइड fracture. तो ये था हमारा non union के बारे में। ठीक है, अगली वीडियो में मैं बात करूंगा मेल यूनियन के बारे में, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें for those videos. Thank you.